Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। In today's video lecture we will study in detail about the medicines for cough. तो ये वीडियो लेक्चर में हम जो कफ की जो WET COUGH होता है कि जिसको हम खांसी कहते हैं कि जिसके अंदर mucus एंड फ्लेम प्रेजेंट होता है, तो वो कफ के बारे में हम डिटेल में स्टडी करेंगे। प्लस उसके लिए कौन से MEDICINE वगैरह हम यूज़ करते हैं, कौन से हर्बल को भी हम ट्राई करते हैं, क्योंकि हर्बल्स भी काफ़ी इफ़ेक्टिव है WET COUGH के अंदर, एज वेल एज जो हमारे दूसरे मेडिकेशन है कि जो अलग अलग टैबलेट डोजेस फॉर्म में है, एज वेल एज जो हम लॉजेंजिस कहते हैं, सिरप्स वगैरह होती है, तो सभी के बारे में हम डिटेल में स्टडी करते हैं आज के ये वीडियो लेक्चर में। So let's start in this lecture. So be updated with the pharma knowledge. For that subscribe the channel and press on the bell icon and never miss any video of PHARMAROCKS. PHARMAROCKS का मोबाइल एप्लीकेशन अब अवेलेबल है, तो अगर आप एंड्रॉयड ऐप के यूज़र हैं तो डाउनलोड करिए ऐप गूगल प्ले स्टोर पर से, एंड अगर आप एप्पल आईफोन यूज़ कर रहे हैं तो ऐप स्टोर पर से ये ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक्स हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, तो दोनों लिंक्स जो है वो आप चेक करेंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर, and you can access the study material in PDF as well as these are the printed study material options. Then you can access the test series which is online available on app, also the video lecture and special test series for drug inspector examination. So get these facilities on the app PHARMAROCKS. Download this app PHARMAROCKS Android app on Google Play, Apple iPhone app on App Store. So first our main important point is a cough. कि what is cough, कि जिसको हम हिंदी में खांसी कहते हैं। तो coughing is a common reflex action that clear our throat of mucus और foreign irritants. कि जो हमारा ये थ्रोट का जो पार्ट है पूरा, अगर ये थ्रोट का जो पोर्शन है उसके अंदर कोई समझो कि फॉरेन irritants है, फॉरेन irritants जैसे कि कोई डस्ट है, कोई वहाँ पे कुछ भी ऑब्जेक्ट है, कोई भी ऑब्जेक्ट वहाँ पे आपके गले के अंदर फंसा हुआ है, कोई फूड के पार्टिकल्स भी समझो चले गए हैं, ऑल्सो द फूड पार्टिकल्स। तो जब हम खांसी खाते हैं, जब आपको खांसी आती है उस वक्त ये यहाँ से जो रिलीज़ होता है mucus के साथ, तो वो वहाँ से बाहर आ जाता है कि जो एक टाइप का कॉमन reflex एक्शन कहा जाता है कि जैसे रिफ्लेक्स है हमारे बॉडी के अंदर अलग अलग रिफ्लेक्स होते हैं, तो एक ऑटोमेटिक प्रोसेस के तौर पे कि जब ऐसे फॉरेन पार्टिकल्स, कोई ऐसे irritants है, डस्ट है, कोई ऑब्जेक्ट है, कोई फूड पार्टिकल समझो कि वहाँ पे थ्रॉट के अंदर चला गया है और वो आपको परेशान कर रहा है, तो वो जो ऑब्जेक्ट्स है, फॉरेन irritants है, वो हमारे गले में से हम इजीली बाहर निकाल देते हैं due to this coughing. While everyone cough to clear their throat from time to time. और हम इवन सब सुबह जब आप ब्रश वगैरह करते हैं उस वक्त भी हम ये हमारा थ्रॉट है वो प्रॉपर क्लियर करते हैं। Everyone is cough to clear their throat from time to time. A number of conditions can cause more frequent coughing, but normal जो कंडीशन होती है उसमें सब कफ Coughing करते हैं इन नॉर्मल, कि इट इज़ योर रूटीन, कि हम कह सकते हैं कि वो एक रूटीन प्रोसेस है कि जब हम सुबह उठते हैं तब भी हमारा थ्रॉट क्लियर करते हैं, एज वेल एज कोई सी भी टाइम जो है वो नॉर्मल खांसी जो है वो हमें आती है और वो खांसी के कारण जो भी कोई फॉरेन ऑब्जेक्ट्स irritants हमारे गले के अंदर जो फंसे हैं वो उसके साथ निकल जाते हैं। प्लस यहाँ पे इन्वॉल्व होता है mucus, because कोई हमें इरिटेशन ना हो कि जब यह के समझो कि यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट है, इरिटेंट है, तो जब ये mucus उसके साथ इन्वॉल्व हो जाएगा तो mucus समझो कि उसके आसपास जमा हो जाता है और mucus के साथ वो खांसी के साथ जो है वो बाहर निकल जाता है। तो एक टाइप का वो mucus जो है वो लुब्रिकेंट का काम करेगा कि जिससे वो ऑब्जेक्ट के कारण हमें कोई यहाँ पे इरिटेशन ज़्यादा ना हो, इजीली वो जो है वो हमारे ओरल कैविटी के थ्रू, माउथ के थ्रू, खांसी द्वारा वो बाहर निकल जाए। तो ये है वहाँ पे mucus का इम्पोर्टेंस बन जाता है इस टाइप की खांसी के अंदर कि जिसको हम WET COUGH भी कहते हैं, WET COUGH एंड Coughing, कि जिसके अंदर इन्वॉल्व होता है स्पेशली mucus एंड जो हम फ्लेम कहते हैं वो दोनों इसके अंदर इन्वॉल्व होते हैं। बट जब कोई डिसीज कंडीशन होती है, जब कोई आपको डिसीज होती है कि जैसे कि आ, कोई भी डिसीज है कि लाइक सिंपल में यहाँ पे बता दो कि किसी को हुआ है टीबी हुआ है, कि ट्यूबरकुलोसिस के कारण भी जो है वो कफिंग जो है वो काफ़ी इंक्रीज होता है, चेस्ट के अंदर काफ़ी कफ जमा हो जाता है। देन जो न्यूमोनिया कंडीशन है, प्लस किसी को अस्थमा हुआ है, कफ एंड कोल्ड की कंडीशन प्रोड्यूस हुई है, उस वक्त ये कफ की जो अमाउंट है वो इंक्रीज होती है, जिसको हम कहते हैं acute cough. Cough that last for less than three weeks. कि नॉर्मल जो है वो समझो कि एक दस दस मिनट या पंद्रह मिनट के लिए आप समझो कि खांसी आपको आती है और फिर वो बंद हो जाती है। फिर समझो कि दो तीन दिन के बाद या पंद्रह दिन के बाद उस आपको खांसी आती है, या फिर आप नॉर्मली जब ब्रश करते दौरान या किसी भी खाना खाने के बाद जब ऐसा कुछ आपको लगता है कि कोई फॉरेन irritants आपके गले में प्रेजेंट है थ्रॉट के अंदर, तो वो आप कफिंग करते हैं और उनको निकाल देते हैं। बट ये कंडीशन जब काफ़ी दिनों तक चले, कंटिन्यूसली आपको इस तरह से होता ही जा रहा है, plus without any type of foreign irritants आपको कंटिन्यूसली कफिंग हो रहा है, प्लस उसके अंदर जो फ्लेम है, mucus है, वो भी उसकी अमाउंट भी ज़्यादा इंक्रीज होती जा रही थी, जिसको हम कहते हैं स्पुटम, जिसको हम कहते हैं स्पुटम। कि स्पुटम जो है वो एक्सेसिव अमाउंट में जो है वो बन रहा है, कॉफिंग एक्सेसिव हो रही है, एज वेल एज कि जो हम कहते हैं फ्लैम वो भी एक्सेसिव अमाउंट में क्रिएट हो रहा है, mucus एक्सेसिव क्रिएट हो रहा है, तो वो कंडीशन फिर हम कहते हैं कि पर्सन को एक्यूट कफ है। तो अ प्रोडक्टिव WET और chesty cough is when you have a cough that produce mucus और फ्लैम, कि जिसको हम कहते हैं स्पुटम। कि ये वर्ड के ऊपर आपको खास कंसंट्रेट करना है कि WET COUGH जो हम कहते हैं कि WET और chesty COUGH, कि ये वाला जो चेस्ट का पोर्शन है वहाँ पे जो है वो फ्लैम काफ़ी सारा जमा हो जाता है, प्लस हम कहते हैं कि स्पुटम एंड दूसरी चीज़ है mucus that contain the mucus, कि वो फ्लैम भी प्रोड्यूस कर रहा है, sputum as well as mucus, ये तीनों के अमाउंट जो है वो इंक्रीज होते हैं।
You may feel congested and have rattly और टाइट चेस्ट। अब जब इस तरह का पूरा जो mucus वो जमा हो जाता है हमारी चेस्ट के अंदर, तो आपको ऐसा लगता है टाइट चेस्ट जैसा लगता है, कंजेशन जैसा लगता है कि वहाँ पे कुछ फंसा हुआ है, और वो उसको निकालने के लिए आप रेगुलरली Coughing करते हैं कि कंटिन्यूसली वो पर्सन जो है वो Coughing करेगा उनको वहाँ से चेस्ट में से निकालने के लिए। और कंटिन्यूसली हम देखते हैं कि जो टीबी के कुछ पेशेंट्स आप देखते हैं, अस्थमा के देखते हैं patients, plus common cough and cold की जब काफ़ी सीवियर कंडीशन उस वक्त भी पेशेंट जो है वो कंटिन्यूसली Coughing करता है, और जब आप उसको ऑब्जर्व करोगे तो उसके बॉडी के अंदर mucus, sputum as well as phlegm, ये तीनों का जो लेवल है वो काफ़ी इंक्रीज होता है, और उसको डायग्नोस करने के लिए स्पेशली चेस्ट एक्सरे किया जाता है। The physicians and doctor always perform the chest x-ray. Chest का एक्सरे जो है वो ज़रूर से निकाला जाता है, उससे पता चलता है कि कितने अमाउंट में कौन सी जगह पे ये स्पुटम या फिर जो हम कहते हैं फ्लेम या फिर mucus वो जमा हुआ है। तो उसको अब धीरे धीरे आपके बॉडी में से रिमूव करवाना है, एज वेल एज उसके जो प्रोडक्शन है वो रिड्यूस करना है। कि जब उसकी हम TREATMENT में दो चीज़ का ध्यान रखते हैं कि एक तो आपको रिड्यूस करना है उसका प्रोडक्शन, एंड सेकंड चीज़ हम ध्यान रखेंगे कि इंक्रीज करेंगे उसका एक्सपेल आउट। एक्सपेल आउट मतलब कि आपके बॉडी में से वो निकल जाएगा। एक्सप्लेन आउट दो तरीके से होता है, एक तो आपका ओरल थ्रू हो जाता है प्लस और रेक्टम के थ्रू स्टूल के अंदर भी कई बार कफ जो है वो निकल जाता है कि आपका जो स्टूल जनरेट होता है उसके अंदर भी कई बार ये mucus ओवर रूट से भी निकल जाता है आपकी बॉडी में से, वो चेस्ट कम में से एज वेल एज जहाँ पे भी ये mucus एक्सेसिव जमा हो रहा था वो बॉडी में से एक्सपेल आउट हो जाएगा। तो पेशेंट को कंफर्टेबल फील करवाने के लिए उसकी प्रॉपर TREATMENT कर लेनी तुरंत ज़रूरी है, वरना आगे जाके बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस होते हैं। तो symptoms are often worse when waking up from sleep and when talking. अब जब इस टाइप का जो पर्सन है वो जब उठता है सुबह, वेकिंग अप फ्रॉम स्लीप, कि जब सुबह उठते हैं या फिर किसी भी टाइम आप सोए हैं एंड उठते हैं, उस वक्त भी ये प्रॉब्लम जो है वो काफ़ी ख़राब होती है।
प्लस व्हेन टॉकिंग, जब आप किसी के साथ बात कर रहे हैं उस वक्त भी आपको थोड़ा सा बोलेंगे फिर से आपको खांसी आएगी, again you talk something and again you have coughing. So this condition become more difficult when you are talking और when you are waking up from the sleep, कि जब आप सुबह उठते हैं या फिर किसी भी टाइम सोने के बाद आप उठते हैं एंड किसी के साथ बातचीत कर रहे हैं तो उस वक्त ये Coughing जो है वो आपको काफ़ी परेशान करेगी। इवन जो आपकी जो कंडीशन है वो भी धीरे-धीरे काफ़ी ख़राब होती जाती है। तो वो जो Coughing है वो आगे जाके फिर अलग-अलग कॉम्प्लिकेशंस प्रोड्यूस करता है। इवन फीवर भी हो सकता है, कोल्ड भी हो सकती है आपको, एंड पूरा जो बॉडी है वो पेन भी करता है उसके SYMPTOMS के तौर पे। तो the wet cough may be symptoms left after a common cold infection. तो ये एक चीज़ है कि जब इसके SYMPTOMS जो है डेवलप होते हैं after a common cold infection की, जब आपको कॉमन कोल्ड की जो हम कहते हैं सर्दी जब आपको हुई थी, तो सर्दी होने के बाद जो है आपकी चेस्ट के अंदर इस तरह से कफ जो है वो काफ़ी अमाउंट में जमा हो जाता है। कि जैसे मैंने आपको समझा था कि हमारे बॉडी के थ्री बेसिक एलिमेंट्स की जो हम कहते हैं कि वात, पित्त एंड कफ, कि जो आयुर्वेदा जो है हमारा मेडिसिनल सिस्टम उसके अंदर ये कहा जाता है कि वात, पित्त एंड कफ, कि वात मतलब कि जो वायु की जो गैस है, पित्त मतलब कि जो हमारे बॉडी के अंदर रहा एसिड है, एंड जो कफ है कि जो हम यहाँ पे बात कर रहे हैं आज के लेक्चर के अंदर, कफ की जो mucus की जो प्रॉपर अमाउंट पे, तो ये तीनों का जब बैलेंस होता है तब तक सही है, बट जब अलग-अलग डिसीज कंडीशन होती है उसमें ये जो है वो डिस्टर्ब होता है और उसके अमाउंट जो है वो इंक्रीज भी होती है एंड डिक्रीज भी होती है। अब अगर, अ, विदाउट mucus जो Coughing होता है वो हमने ऑलरेडी सीखा, ड्राई कफ। ड्राई कफ का लेक्चर जो है वो आपको मिल जाएगा कि जो हमने प्रीवियस लेक्चर में ही अपलोड किया था। यहाँ पे आई बटन पे क्लिक करोगे तो आपको ड्राई कफ का जो लेक्चर है वो मिल जाएगा कि जिसके अंदर कोई mucus नहीं होता, सिर्फ सूखी खांसी आपको आती है। बट ये वाला जो कंडीशन है वो है wet. यहाँ पे जैसे लिखा है कि अ प्रोडक्टिव wet और chesty cough. तो उसके CAUSES क्या है, what are the various reasons of this cough, कि जो है स्पेशली WET COUGH, wet और chesty cough.
तो यहाँ पे हम देखेंगे तो एक तो स्मोकिंग, कि जो स्मोकर्स है उनको ये कंडीशन जो है वो बार बार प्रोड्यूस होती है उनके बॉडी के अंदर, प्लस जो लंग्स भी साथों साथ डैमेज होते जाते हैं, तो जो नॉर्मल रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का जो कंडीशन है वो काफ़ी धीरे धीरे बिगड़ता जाता है, जिसके कारण रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के रिलेटेड इन्फेक्शंस उसमें बढ़ते हैं और इसके अंदर इन्वॉल्व है इंक्रीजिंग कॉफिंग। फिर दूसरी कंडीशन की जो अस्थमा के पेशेंट हैं, कि जिनको अस्थमा है उनके लिए भी ये जो है कफ इंक्रीज होता है। Then post nasal drip, post nasal drip की जो नज़ल डिस्चार्ज होते हैं तो पोस्ट नज़ल ड्रिप उसके बाद जो है वो कंडीशन जो है वो प्रोड्यूस होती है कफ की, कि जो हम कहते हैं कि कॉमन आपको कोल्ड हुआ था तो कॉमन कोल्ड जो इन्फेक्शन था उसके बाद ये कंडीशन जो है वो काफ़ी इंक्रीज हो जाती है। As well as COPD, chronic obstructive pulmonary disease की जो पल्मोनरी डिसीज होती है, सीओपीडी एंड क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस, ये सब भी डिसीज हम कवर करने ही वाले हैं। अस्थमा, सीओपीडी, क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, ये सभी डिसीज हम डिटेल में स्टडी करेंगे with their pathophysiology and causes, sign and symptoms, किस तरह से उसकी TREATMENT हो जाएगी। अगर आप तो इसके लिए आप चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना। अपकमिंग डेज में ये सभी हम टॉपिक्स कवर करेंगे। जीईआरडी एंड एसिड रिफ्लक्स वो ऑलरेडी हमने कवर किया है कि वो लेक्चर्स तो आपको मिल ही जाएंगे कि उसके अंदर भी एक रीज़न है कफ को इंक्रीज होने का, बिकॉज कि एसिड जो है वो हमारा पित्त है, तो पित्त इम्बैलेंस होता है तो एलिमेंट कफ एंड वायु वो भी डिस्टर्ब होते हैं। उसके अलावा किसी पर्सन को न्यूमोनिया है और एक्यूट ब्रोंकाइटिस है, कि चाहे एक्यूट हो या क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, कफिंग जो है वो इंक्रीज होती है and also during the pneumonia. तो यूजुअली हम सिंपली एक समझे तो जब जीईआरडी हो आपको, गैस्ट्रो इसोफेगियल रिफ्लक्स डिसीज या फिर एसिड रिफ्लक्स हो रहा है और रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का किसी भी तरह से इन्फेक्शन है, आरटीआई जब हम कहें रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के इन्फेक्शंस के लाइक अस्थमा का है या फिर सीओपीडी का है, chronic bronchitis, pneumonia, acute bronchitis, any type of respiratory tract infection may cause this coughing. So what are the signs and symptoms of this cough? That first is a runny or stuffy nose. Second is feeling of liquid running down the back of our throat, that is post-nasal drip.
कि ये जो नोज़ का जो पोर्शन है और उसके पीछे जो पूरी जो हमारी नज़ल ड्रिप समझो कि जा रही है और आगे जाके वो लंग्स को मिलेगी, तो लिक्विड रनिंग डाउन, कि वहाँ से आपको ऐसा लगता है कि जो लिक्विड है वो वहाँ पे चाहे फंसा हुआ है या फिर वो लिक्विड नीचे की ओर जा रहा है या फिर कुछ लिक्विड जो है या फिर ऐसा टाइटनेस आपको लगती है चेस्ट के अंदर, तो वो कंडीशन है एक SIGN एंड SYMPTOMS उसके कहा जाएंगे। फिर फ्रीक्वेंट थ्रोट क्लियरिंग, अब जब आप नॉर्मल कंडीशन में से होते हैं तो आप घंटों तक बोलते हैं या फिर कुछ भी काम करते हैं तो हम जो है वो थ्रोट जो है वो क्लियर नहीं करते। अ, समझे कि सुबह उठने के बाद या फिर रात को सोते समय या फिर खाना खाने के बाद कई बार किसी को Coughing जैसा होता है, तो that was some normal. But समझो कि फ्रिक्वेंटली आप थ्रोट क्लियरिंग कर रहे हैं बाय Coughing, कंटिन्यूसली आपको खांसी आ रही है, तो वो ये सिम्टम है कि ये पर्सन को Coughing जो है वो हुआ है। फिर सॉर थ्रोट, गले में खारास जैसा आपको लग रहा है तो वो भी एक उसका सिम्टम है Coughing का। हॉर्सनेस, हॉर्सनेस जो कंडीशन है कि स्पेशली कि जो आपकी आवाज़ जो है वो काफ़ी, अ, चेंज होती है इसके अंदर, कि जिसको हम कहा जाता है स्पेशली कि change in voice, change in a voice, कि हॉर्सनेस जैसा वॉइस आपका हो जाता है कि जिसको हम कह सकते हैं कि जैसे हॉर्स किस तरह से जो आवाज़ करता है वैसी कंडीशन जो है वो कही जाती है कि हॉर्सनेस। देन, uh, विजिंग और शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, विजिंग और शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, ये कंडीशन प्रोड्यूस होती है। देन हार्ट बर्न और sour taste in your mouth, heart burn होता है कि आपको, अ, जैसे चेस्ट में जैसे बर्निंग होता है वैसे हार्ट बर्निंग होता है। And a sour taste in your mouth, हमारे माउथ के अंदर हमें सॉर टेस्ट जैसा लगता है। In rare cases coughing of the blood, कि जो हम कहते हैं कि टीबी, कि जो टीबी के जो पेशेंट्स होते हैं उनके अंदर Coughing के साथ ब्लड भी आता है। तो ये सब कंडीशन जो है वो प्रोड्यूस होती है और इन Coughing। तो अब जो बात है नेक्स्ट वो है MEDICINE फॉर COUGH, कि जो WET COUGH है स्पेशली WET COUGH, तो उसके लिए हम कौन से MEDICINE वगैरह यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले है एक्सपेक्टोरेंट, वो क्लास की MEDICINE यूज़ की जाती है। सेकंड है डिम्यूलसेंट्स है, म्यूकोलाइटिक्स है, एंटीटसिव्स है एंड ब्रोंकोडायलेटर्स। तो ये जो मेन ड्रग्स है फॉर कफ, तो ये जो पॉइंट है वो काफ़ी अच्छे से आपको समझने हैं कि ये जो अलग-अलग क्लास की जो MEDICINE है कि expectorant, demulcents, mucolytic, antitussives and bronchodilators. तो इसमें हम शुरुआत करेंगे सबसे पहले एंटीटसिव्स हर्बल ड्रग में से। तो जो वसाका करके जो हर्ब है, वसाका हर्ब, वो काफ़ी पॉपुलर है टू ट्रीट द कफ। कि यहाँ पे हम देख सकते हैं वसाका पाउडर है, उसका वसाका का पाउडर है कि जो स्पेशली हम उसके लीफ होते हैं वसाका के लीफ, उनका पाउडर निकालते हैं। तो ये है वसाका, ये वाला उसका ये प्लांट। क्या आप प्लांट देखो तो इस तरह से आपको ये प्लांट देखने को मिलेगा वसाका का। और आपको नज़दीक से समझो कि मैं आपको दिखाऊँ तो ये वाले जो है उसके इस टाइप के ये लीफ प्रेजेंट होते हैं। तो वसाका का जो लीफ है वो काफ़ी इफ़ेक्टिव रहता है पेशेंट्स को कफिंग के अंदर, कि जो स्पेशली जो WET COUGH है उसके अंदर ये जो हर्बल MEDICINE है वो काफ़ी इफ़ेक्टिव है, वेरी वेरी इफ़ेक्टिव। तो उसको जो यूज़ करने के जो हम तरीके कहें तो, अ, मार्केट के अंदर तो उसके कफ सिरप्स वगैरह तो अवेलेबल है, बट इसको एक और तरीके से भी यूज़ करते कि जब इसके हम जो बनाते हैं कि, अ, जो हम हर्बल काढ़ा बनाने की जो बात करते हैं तो आप समझो कि, अ, वन थाउजेंड एम एल जितना पानी लेते हैं, वन थाउजेंड एम एल जितना वाटर लेते हैं, प्लस इसके फाइव टू सिक्स जितने आप इसके लीफ लेते हैं, लीफ ऑफ वसाका, फिर, अ, थोड़ा सा जिंजर आप इसके अंदर मिक्स करते हैं, प्लस समझो कि थोड़ा सा आपको ज़रूरत लगे तो हनी भी मिक्स कर सकते हैं, प्लस टर्मेरिक पाउडर, और ये सब का कॉम्बिनेशन जो है वो थोड़ा सा आप करें, गरम करें उसको।
और उसको गर्म करने के बाद जो भी आपको वो काढ़ा मिलेगा उसको कर लीजिए आप फिल्टर। तो उसको अच्छे से फिल्टर करके फिर वो जो आपको लिक्विड मिलेगा वो डायरेक्टली आप पेशेंट को दे सकते हैं कि समझिए कि वन थाउजेंड एम एल आपका बना है तो उसको चार टाइम ले सकते हैं कि सुबह टू फिफ्टी एम एल जितना वो पेशेंट लेता है, फिर दोपहर में टू फिफ्टी एम एल लेता है, two fifty M L in evening and two fifty M L in night. तो टोटल चार टाइम इस तरह से लेगा दो या तीन दिन के लिए, तो भी आगे जो हम MEDICINE सीखने वाले हैं उसकी चाहे यूज़ ना ही करनी पड़े, डायरेक्टली आपका ये हर्बल जो उसका जो काढ़ा तैयार होगा उसी से ट्रीट हो जाएगा। दूसरी एक ऑप्शंस रहता है कि ये जो लीफ है उसको आप ड्राई कर दीजिए एंड ड्राई करने के बाद जो उसका जो पाउडर बनता है वसाका के लीफ का पाउडर, तो वो जो पाउडर है उसको आप शहद के साथ मिक्स करके भी खा सकते हैं कि ये पाउडर प्लस उसके अंदर मिक्स करिए आप हनी। इवन आप छोटे बच्चों को भी देते हैं तो भी काफ़ी ये अच्छा रहता है कि थोड़े से अमाउंट के अंदर आप उसका पाउडर और हनी दोनों मिक्स करके जब छोटे बच्चों को देते हैं तो उससे भी कफ के अंदर उनको काफ़ी फ़ायदा होता है। तो वसा का कि जिसको कहा जाता है आधा तोड़ा वसी का, उसके कुछ ट्रेडिशनल नाम देखें तो इंग्लिश में उसको मालाबर नट कहा जाता है, फिर अडुलसा उसका नाम है, आधा तोड़ा वासा, फिर वसाका, गुजराती में उसको अरडूसी कहते हैं, फिर अडूसा भी कहा जाता है। तो ये सब उसके अलग अलग नेम्स है। एंड इस medicinal plant native to Asia, widely use in Siddha medicine, Ayurvedic, homeopathic and Unani system of medicine. तो वसाका के सिरप का जो प्रोडक्ट है, फॉर्मुलेशन है कि जो हम कहते हैं उसका वसा का सिरप, वो भी आपको मार्केट में मिल जाती है कि जिसके अंदर मेनली वसाका का एक्सट्रैक्ट रहता है। बट जो मैंने बताया वो भी आप ट्राई कर सकते हैं कि जो आपके पास वसाका के जो लीफ है, फिर से एक बार मैं वो पॉइंट यहाँ पे आपके लिए रिपीट कर देता हूँ कि यू हैव टू ऑप्शन, कि एक है वसाका के आपके पास available fresh leaf, fresh leaves लीजिए, एटलीस्ट समझो कि आपके ज़रूरत के अकॉर्डिंग टू पाँच से लेकर दस जितने लीफ आप लीजिए प्लस 100 ml जितना आप ले सकते हैं वाटर, प्लस उसके अंदर मिक्स करिए तीसरा इंग्रेडिएंट जिंजर। डायरेक्टली आप जिंजर की जो हम कहते हैं अदरक, वो ले सकते हैं। चौथी चीज़ है कि आप टर्मेरिक का जो पाउडर है, हल्दी जो है, वो थोड़ी अंदर डाल सकते हैं। एंड ये सभी चीज़ का जो मिक्सचर है उसको करिए गरम, उसको करना है अच्छे से हीट के, जैसे आप same like making tea, same like a making tea की जैसे हम चाय बनाते हैं वैसे ही सेम ये आप कर सकते हैं। एंड इसके अंदर इवन आप तुलसी भी मिक्स कर सकते हैं, जिसको हम कहते हैं बजिल्स। तो तुलसी या फिर बजिल्स के जो लीफ है वो भी आप ले सकते हैं। तो ये सब का मिक्सचर वाला एक आप काढ़ा बनाइए और ये अच्छे से आप 15-20 मिनट तक उसको अच्छे से बॉईल कर ले, जैसे चाय बनाने के लिए बात करते हैं, और उसके बाद उसको अच्छे से फिल्टर कर लीजिए। एंड पेशेंट को आप टोटल 4 टाइम्स दे सकते हैं, 250 एम एल मॉर्निंग के अंदर, फिर दूसरा 250 एम एल आफ्टरनून के अंदर, फिर 250 एम एल इवनिंग के अंदर, एंड चौथा 250 M L during the night. तो morning, afternoon, evening and night. तो इस तरह से भी ये डायरेक्टली उसका जो एक्सट्रैक्ट है वो बॉडी में जाएगा पेशेंट के और काफ़ी रिलीफ होती है, क्योंकि वसा का एक नेचुरल एंटीटसिव प्लांट है, नेचुरल एंटीटसिव प्लांट है कि जो आपके बॉडी में से कफ बाहर निकाल देता है, एक्सपेल आउट करवाता है और वो काफ़ी हेल्प करता है। दूसरा ऑप्शन है आपके पास पाउडर। तो उसकी जो लीफ आपको मिलते हैं उसको कर लीजिए ड्राई और वो जो पाउडर है उसके अंदर मिक्स करिए हनी। तो ड्राई पाउडर प्लस हनी, तो हनी और ड्राई पाउडर को अच्छे से आप थोड़ा सा मिक्स करके जो सेमी सॉलिड जैसा बनेगा कि जो हनी के अंदर पाउडर जो है वो अच्छे से मिक्स हो गया है, तो ऐसा सेमी सॉलिड भी डायरेक्टली आप समझो कि खाते हैं तो वो भी काफ़ी इफेक्टिव है। तो दो, एक तो सेमी सॉलिड या फिर ये लिक्विड। और समझो कि कोई ऐसा पर्सन है कि डायरेक्टली ये लीफ खा सकता है तो वो भी जैसे आप पान जैसे चबाते हैं वैसे ये लीफ लीजिए। लीफ के अंदर आप जो है वो लौंग जो हम कहते हैं कि लाइक क्लव कहते हैं हम, वो अंदर रख के आप डायरेक्टली खा सकते हैं, तो आपको फ्लेवर भी मिल जाएगा क्लव के कारण और इसकी जो थोड़ी बिटरनेस होगी वो कम हो जाएगी। तो डायरेक्टली ये लीफ भी आप खा सकते हैं कि अगर आपको कंफर्टेबल फील लगे तो। तो ये वसा का से ही काफ़ी फ़ायदा होता है कफ के अंदर। उसके बाद जो जो हमारी MEDICINE है कि लाइक फेरेंजियल डिम्यूल्सेंट्स की जो बात की जाती है कि ऐसी हर्बल ऐसी medicines, a demulcents is a agent that forms a soothing film over a mucous membrane, relieving minor pain and inflammation of the membrane. कि जो हमारा mucus मेम्ब्रेन है, जो स्पेशली आरटीआई का, रेस्पिरेटरी ट्रैक का, तो रेस्पिरेटरी ट्रैक के अंदर जब इन्फेक्शन होता है तो इन्फ्लेमेशन होता है ये मेम्ब्रेन का, तो उस वक्त ये फेरेंजियल डिम्यूल्सेंट्स होते हैं वो उसके ऊपर एक सुदिंग फिल्म बनाते हैं और उसको जो है वो हील करने का स्टार्ट करते हैं। दे स्टार्ट टू हीलिंग, कि जो हीलिंग है प्लस हम जो कहते हैं क्योर करना स्टार्ट कर देते हैं फेरेंजियल डिम्यूल्सेंट की जो हमारा mucus मेम्ब्रेन है कि जो डैमेज हुआ है due to this continuous coughing, क्योंकि आपको ज़्यादा एक्सेसिव Coughing होता है तो ये ऑब्वियसली वो डैमेज होगा एज वेल एज उसका होगा इन्फ्लेमेशन। तो उसके लिए लॉजेंजिस एंड कफ ड्रॉप्स काफ़ी फेमस है और इसके अंदर भी जो एम्ब्रोक्सोल करके जो ड्रग है कि जैसे हमने ड्राई कफ में देखा था कि डेक्स्ट्रोमेथोर्फान के इस टाइप के कफ ड्रॉप्स मिलते हैं कि जो ड्राई कफ के लिए है, बट जब आपका कफ होता है WET तो आप इस टाइप के प्रोडक्ट परचेस करें ओवर द काउंटर, उस वक्त भी ध्यान रखना चाहिए कि आप एम्ब्रोक्सोल वाला ले रहे हैं या फिर आप डेक्स्ट्रोमेथोर्फान का ले रहे हैं, कि डेक्स्ट्रोमेथोर्फान ड्राई कफ के लिए है जबकि एम्ब्रोक्सोल का आप लेंगे तो यहाँ पे ही लिखा है कि chesty COUGH, तो ये अच्छे से पढ़ के ही आपको लेनी है। और 15 एम जी लॉजेंजिस की जो म्यूकोलाइटिक का काम करेगी, mucolytic lozenges clear the airways and help get rid of phlegm. तो ये है एक ऑप्शन। उसके बाद लिंक्टसिस कंटेनिंग द सिरप कि जिसके अंदर ग्लिसरीन होता है एंड ल्यूकोराइस। हर्बल के अंदर ल्यूकोराइस भी काफ़ी फेमस है कि जिसको हम कहा जाता है मुलेठी।
मुलेठी का रूट भी समझो कि आप चबाते हैं तो भी उसका काफ़ी फ़ायदा होगा। मुलेठी के रूट के जो समझो कि एक छोटा सा टुकड़ा आप आपके माउथ के अंदर रखते हैं और उसको चबाते हैं और उसका जो रस निकलेगा वो आप स्वेलो करते हैं तो उससे भी ये खांसी के अंदर काफ़ी फ़ायदा होता है। तो ये था फेरेंजियल डिमिल्सन्स की जो एंटी इन्फ्लामेटरी का काम करते हैं कि जो रिलीव करते हैं minor pain and inflammation of the mucous membrane of respiratory tract. इसके बाद है expectorant and mucokinetics. Expectorant that increase airway water और the volume of airway secretion. Airway secretions को इंक्रीज करवाते हैं उसका volume and increase the airway. And mucolytics are those thin reduce the viscosity of mucus. Viscosity जो होती है mucus की वो रिड्यूस कर देते हैं कि जब विस्कोसिटी काफ़ी इंक्रीज होती है, पहले जो है वो आप देखो कि नज़ल डिस्चार्ज जो होता है वो होता है वाटरी, फिर ये जब आपकी कंडीशन होती है कोल्ड की, अब जैसे जैसे कोल्ड धीरे धीरे कम होता जाता है तो आप देखना ये डिस्चार्ज जो है वो वाटर ही था, तो अब जो है उसकी विस्कोसिटी इंक्रीज होती है। काफ़ी जो वाटरी डिस्चार्ज था वो अब हो चुका है विस्कस, और ये जो है वो जमा हो जाता है आपके चेस्ट के अंदर, जिसी के कारण आपको लगता है टाइट लगता है चेस्ट के अंदर, प्लस डिफ़िकल्टी होती है और काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस होते हैं और रेगुलरली खांसी होती है, कफिंग होता है और वो रिमूव करने का आप ट्राई करते हैं। तो जो म्यूकोलाइटिक्स ड्रग है वो ये जो सेकंड पोर्शन के अंदर जो विस्कोसिटी इंक्रीज हुई, विस्कस बना जो mucus, उसको रिड्यूस करवाएगी, उसको करवाएगी रिड्यूस। तो ये म्यूकोलाइटिक्स काफ़ी इफेक्टिव बनते हैं टू ट्रीट दिस कंडीशन। फिर mucokinetics increase the transportability of the mucus by cough. अब जब विस्कोसिटी उसकी कम हो गई है तो वो इजीली ट्रांसपोर्ट हो सकते हैं कफिंग के दौरान, और बॉडी में से जो है वो उसका एक्सपेल आउट जो है वो हो जाएगा इजी कि विस्कोसिटी कम हो गई एंड ट्रांसपोर्टेबिलिटी भी इंक्रीज हो गई mucus की, तो इजीली आपके बॉडी में से वो जमा हुआ सब कफ निकल जाएगा। And mucoregulators suppress underlying mechanisms of mucus hypersecretion. और ये जो म्यूकोरेगुलेटर्स है वो सिंपल वर्ड में मैं कहूँ तो decrease the mucus secretion, mucus secretion करवाना कंप्लीटली कर देंगे डिक्रीज। तो इस तरह से एक्सपेक्टोरेंट एंड म्यूकोकाइनेटिक्स स्पेशली काम करेंगे कि जिसके अंदर इन्वॉल्व है ब्रोंकियल सिक्रेशन एनहांसर की, जिसके अंदर सोडियम और पोटेशियम साइट्रेट है, पोटेशियम आयोडाइड है, गुएफेंसिन की जिसको ग्लिसेराइल गुएकोलेट कहा जाता है, बाल्सम ऑफ टोलू, वसाका एंड एमोनियम क्लोराइड की। जो वसाका के बारे में तो मैंने ऑलरेडी डिटेल में आपको समझाया कि जो सिक्रेशन एनहांस कर देते हैं ब्रोंकियल की, जिसके कारण जो कफ है वो, वो रिलीज हो जाता है and expel out from body. कि जैसे आप वसा का यूज़ करते तो उससे भी ये होता है कि कफ आपका जो भी जमा हो गया है एक जगह पे वो जम चुका है, एक ही जगह पे वो एक्यूमुलेट हो चुका है, तो वो एक्यूमुलेट हुआ जो कफ है वो अब रिलीज होना स्टार्ट करेगा due to this expectorant and mucokinetics. और वसा का तो हर्बल है, balsam of tolu, but guaifenesin के जो कफ सिरप्स काफ़ी पॉपुलर है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ambroxol H C L, terbutaline sulphate and guaifenesin syrup. तो ये जो कॉम्बिनेशन वाला जो सिरप होता है वो WET COUGH के अंदर काफ़ी इफेक्टिव है, because इसके अंदर ऐसे MEDICINE है कि जो कफ का रिलीज करवाना इंक्रीज करवाती है और उसको एक्सपेल आउट करवाती है आपके बॉडी में से। तो जब आपको WET COUGH होता है तो ये काफ़ी इफेक्टिव साबित होता है। उसके अलावा जो एक्सपेक्टोरेंट एंड म्यूकोकाइनेटिक्स के अंदर दूसरा है म्यूकोलाइटिक्स कि जिसके अंदर होता है ब्रोमहेक्सिन, एम्ब्रोक्सोल, कार्बोसिस्टीन। तो ये वाली जो सिरप है उसके अंदर आप देख सकते हैं ब्रोमहेक्सिन है प्लस गुएफेंसिन भी है एंड साथ में है टर्ब्यूटालिन। तो टर्ब्यूटालिन भी काफ़ी इफेक्टिव है, साथ में ये कॉम्बिनेशन बनाता है ब्रोमहेक्सिन और एम्ब्रोक्सोल।
and guaifenesin की mucolytics and bronchial secretion enhancer दोनों कॉम्बिनेशन में भी यूज होते हैं कफ सिरप्स के अंदर, एंड कार्बोसिस्टीन एंड एसिटाइलसिस्टीन। फिर एंटीटसिव्स की जो कफ सेंटर को सप्रेस करते हैं, ऐसे कि जो रिड्यूस करते हैं कफ प्रोडक्शन, कफ का जो प्रोडक्शन है वो रिड्यूस करवा देते हैं, कि जिसके अंदर ओपियोइड्स है कि जो codeine, pholcodine and ethyl morphine, और ये रहेगी R X, R X only, ये आपको ओटीसी नहीं मिलेगा। प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शंस के साथ ही, डॉक्टर की सलाह के साथ ही आपको ये लेनी है प्रॉपर हेल्थ चेकअप के बाद। These are R X only. Then antitussives, cough center suppressants are second, that is non-opioids, in then noscapine, dextromethorphan and chlorphenidione, chlorphenidianol. तो डेक्स्ट्रोमेथोर्फान की जो पॉपुलर है ड्राई कफ के अंदर, तो वो कफ सेंटर्स को सप्रेस कर देते हैं। तो ये जो ऑप्शन है आपके पास एंटीटसिव्स के to treat the condition of coughing. उसके बाद एंटीहिस्टामाइंस की, जिसके अंदर क्लोरफेनिरामाइन के जब एलर्जी के कारण ऐसा हुआ है तो डाइफिनहाइड्रेमाइन एंड प्रोमेथाजिन। तो ये वाली कफ सिरप्स जो है आपके उसके अंदर देख सकते हैं कि क्लोरफेनिरामाइन मैलेट कि जिसको कहा जाता है पॉपुलर सीपीएम जो आप उसको कहते हैं, क्लोरफेनिरामाइन मैलेट की जो एक्सपेक्टोरेंट का भी काम करते हैं एंड बॉडी में से जो कफ है वो रिलीज करवाने में हेल्प करती है। उसके बाद एडजुवेंट एंटीटसिव्स जिसके अंदर है ब्रोंकोडायलेटर्स, साल्ब्यूटामोल एंड टर्ब्यूटालिन, कि जो हमारी ब्रोंकाइज होती है उनको डायलेट कर देती है, जिसके कारण उनके अंदर जो फंसा हुआ जो mucus है, कफ है, वो इजीली जो है वो निकलने में हेल्प करेगा। तो वो है साल्ब्यूटामोल एंड टर्ब्यूटालिन की जो साल्ब्यूटामोल का एम्ब्रोक्सोल के साथ भी सिरप होता है, एज वेल एज टर्ब्यूटालिन तो आपने देखा है कि जो अलग अलग सिरप्स के अंदर वो कॉमन इंग्रेडिएंट रहता है कि जो थ्री या फोर इंग्रेडिएंट्स जो होते हैं सिरप के अंदर, तो टर्ब्यूटालिन भी उसके अंदर ऐड किया जाता है। तो ये थे drugs use to treat coughing.
होम रेमेडीज़ भी हम ट्राई कर सकते हैं अलग अलग फॉर कफिंग, कि जिसके अंदर हम यूज़ करते हैं lemon and cinnamon plus honey, ये तीनों का combination, lemon, cinnamon and honey. उसके बाद गार्लिक, कि जब आप रूटीन आपके खाने में गार्लिक है वो भी काफ़ी इफ़ेक्टिव साबित होता है। मिल्क एंड टर्मेरिक आप लेते हैं कि जो हल्दी वाला दूध आप पीते हैं वो बात है। हनी, फिर फ्लैक्ससीड, हॉट पेपर्स, फिर also the brandy and ginger tea. Even brandy से तो कई लोग मालिश भी करते हैं कि आप आपकी चेस्ट ऊपर उसकी मालिश करें तो भी कॉफिंग जो है वो काफ़ी रिड्यूस हो जाता है और वो एक्सपेल आउट हो जाता है बॉडी में से। तो ये थी home remedies and medicine as well as herbal medicine for the cough, और स्पेशली जो हमने सीखा WET COUGH. ड्राई कफ का भी लेक्चर अवेलेबल है, यहाँ पे आई बटन पे क्लिक करने से आपको सभी लेक्चर्स की लिंक मिल जाएगी। तो ज़रूर से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करिए। Send your name, city name and WhatsApp on nine four two six one eight zero eight three six. Subscribe the channel, press on the bell icon, use the app PHARMAROCKS, Android app on Google Play as well as Apple iPhone app on App Store. So get the facilities of study material, test series and video lecture on the app. Good luck and all the best.